तमाम तरह के पोशक तत्वों से भरपूर पपीते का सेवन कई तरह की बीमारियों से निजात दिलाने में काफी फायदे मंद होता है इसमें विटामिन सी का भंडार होता है इसे कचा और पके हुए दोनों रूपों में खाया जा सकता है कोलेस्ट्रॉल कम करने वजन घटाने में इम्म्यूनिटी और आखों की रोशनी बढ़ाने में इसके काफी फायदे होते है इन सब के अलाबा पपीता खाने के कई तरह के साइड एफेक्ट्स भी होते है कई बार पपीते का सेवन हमारी सेहत के लिए काफी नकसान दे भी होता है आज हम आपको पपीते के सेवन से होने वाले नकसान के बारे में बताने वाले है पी लिया होनी की संभावना पपीते में पाई जाने वाले पपाईन और बीटा के अरोटीन नामक पदार्थ की वज़े से शरी में पी लिया और अस्थमा जैसी खतरनाक बीमारियों की संभावना काफी बढ़ जाती है पपीते में इन दोनों पदार्थों की काफी मात्रा पाई जाती है किड्नी में पत्री यूँ तो पपीते के सेवन से केंसर हाई प्रटेशन ब्लड वेसेल डिसॉर्डर से सुरक्षा मिलती है लेकिन एक अध्ययन में यह बाद भी सामने आई है किड्नी में पत्री की समस्या पैदा हो सकती है पपीते में बहुत तायत मात्रा में पाया जाने वाला विटामिन सी इसके लिए जिम्मे दार है गर्भपात की संभावना कच्चे पपीते की वज़य से गर्भपात के बारे सब जानते है कच्चे पपीते में मौजूद लाटेक्स नाम के तत्व की वज़े से गर्भाशे के सिकुर्णे की संभावना बनी रहती है जिसके कारण गर्भाथ या फिर समय से पहले प्रसव की संभावना बढ़ जाती है यदि कच्चा पपीता प्रेगनेंसी के अंतिम चरण में खाया जाए तो लेबर पेन का भी खत्रा रहता है